Beta particle, जब एक radioactive decay होता है, जिस radioactive decay में प्रोटॉन कन्वर्ट होता है न्यूट्रॉन में और न्यूट्रॉन कन्वर्ट होता है प्रोटॉन में, उस वक्त एक पार्टिकल एमिट होता है जिसे हम बोलते हैं beta particle. वो beta particle जस्ट आइडेंटिकल होता है electron के। उस प्रोसेस को हम बोलते हैं beta decay. Beta decay दो तरह के होते हैं, positive beta decay and negative beta decay. Positive beta decay तब होता है जब कोई प्रोटॉन कन्वर्ट होता है न्यूट्रॉन में इनसाइड द न्यूक्लियस, और जब एक न्यूट्रॉन कन्वर्ट होता है प्रोटॉन में इनसाइड द न्यूक्लियस, उसे बोलते हैं नेगेटिव beta decay. ये सारा प्रोसेस तब होता है जब हैवी एटॉमिक न्यूक्लियाई कन्वर्ट होता है लाइटर एटॉमिक न्यूक्लियाई में टू फॉर्म द स्टेबिलिटी। उस प्रोसेस में जब डॉटर एलिमेंट बनता है, उस डॉटर एलिमेंट के मास नंबर में कोई चेंज नहीं आता, लेकिन उसका एटॉमिक नंबर इंक्रीज हो जाता है बाय द फैक्टर वन, जैसा कि आप इक्वेशन में देख पा रहे हो। ये इक्वेशन है न्यूट्रॉन की कन्वर्जन प्रोटॉन में, मींस न्यूट्रॉन कन्वर्ट जब होता है प्रोटॉन में तब ये इक्वेशन फॉर्म्ड होती है, means generally it is application of beta negative. Beta particle और beta decay कोई कॉमन प्रोसेस नहीं है। ये जनरली कब होता है जब 99 टेक्टेनियम एक beta particle एमिट करता है और 99 रूथेनियम में कन्वर्ट हो जाता है। उस वक्त, उस वक्त inside the nucleus neutron convert होता है प्रोटॉन में। Beta particle की एक बहुत कॉमन सी एप्लीकेशन है, वो एप्लीकेशन है the beta particle is used in the treatment of the bone cancer. उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो hit on the subscribe button. Thank you very much, have a nice day.